नमस्कार, राज तलक में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। चार खबरों से आज धमाका करेंगे। सबसे पहले बताएंगे कि क्यों भरे मंच पर Congress के विधायक लेट लेट कर रोने लगे। सट्टा बाजार का सर्वे देख क्यों गहलोत बेहोश हो गए। संतावन सीटों ने BJP और Congress की सांसें कैसे अटका दी। सभी खबरों पर विस्तार से चर्चा करें, उससे पहले एक नजर आज की टॉप हेडलाइंस पर। चुनावी राज्यों में एजेंसियों को मिला नोटों का पहाड़। पांच राज्यों में अब तक 1760 करोड़ जब्त, रडार पर कई नेता। वोटिंग से पहले मंच पर फूट फूट कर रोए Congress प्रत्याशी Amar Singh Jatav, sachin pilot ने बढ़ाया ढाढ़स। राजस्थान की 199 सीटों पर वोटिंग जारी, सत्तावन सीटें बदल सकती हैं पार्टियों की किस्मत, सर्वे के आंकड़ों से सब हैरान। सट्टा बाजार के सर्वे में Congress का सुपड़ा साफ, BJP को 122 से 125 सीटें मिलने के अनुमान, हार सकते हैं गहलोत के ज्यादातर मंत्री। तो सबसे पहले बात चुनावी राज्यों में मिले नोटों के पहाड़ की। पांच राज्यों में नोटों के खेल पर एजेंसियों ने ऐसा हथौड़ा चलाया है कि बड़े-बड़े नेता कांप उठे हैं। इसी का नतीजा है कि 1760 करोड़ का खजाना जब्त किया जा चुका है। वहीं राजस्थान की बात करें तो अब तक यहां चुनावी माहौल के बीच 600 करोड़ से ज्यादा की रकम और सामान बरामद किया गया है। यहां करोड़ों रुपए की शराब भी एजेंसियों ने जब्त की है। चौंकाने वाली बात तो यह है कि रकम जब्ती की कार्रवाई में सबसे ज्यादा Congress नेता रडार पर आए हैं। हाल ही में गणेश प्लाजा के लॉकरों में करोड़ों की रकम बरामद हुई, तो कई जगहों पर ईडी ने घोटाले पर एक्शन लेते हुए कीमती सामान और cash भी जब्त कर लिया। वही बात पांच चुनावी राज्यों की करें तो तेलंगाना में विधानसभा चुनाव के लिए 30 नवंबर को मतदान होना है। इस बीच चुनाव प्रचार के दौरान पुलिस ने रंगारेड्डी के गच्चीबावली में एक कार से 5 करोड़ रुपए cash बरामद किए। जब कार चालकों से इस cash के बारे में पूछा गया तो इस cash का कोई हिसाब किताब नहीं मिला। पुलिस ने 3 लोगों को हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक वाहन चेकिंग के दौरान एक कार में 2 सूटकेस मिले। इन्हें जब खोलकर देखा गया तो पुलिस के भी होश उड़ गए। Cash को आयकर विभाग को सौंप दिया गया। वहीं चुनाव आयोग के मुताबिक 5 राज्यों में चुनाव के ऐलान के बाद से अब तक करीब 1760 करोड़ रुपए का बेहिसाब cash जब्त किया गया है। ये 2018 में इन 5 राज्यों से मिले cash का 7 गुना ज्यादा है। चुनाव आयोग राज्य और केंद्र की एजेंसियों के साथ मिलकर इस तरह की कार्रवाई को अंजाम देता है। चुनाव आयोग के मुताबिक चुनाव ऐलान के बाद एमपी, मिजोरम, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और राजस्थान से 1760 करोड़ रुपए से ज्यादा की जब्ती की गई है, जबकि 2018 में इन्हीं राज्यों से दो दशमलव एक पांच करोड़ रुपए की जब्ती हुई थी। अगली खबर वोट के लिए नेता की ड्रामेबाजी पर। राजस्थान में राज बदलेगा या रिवाज, इसका फैसला आज ईवीएम में कैद हो जाएगा। जनता को लुभाने के लिए राजस्थान में सभी दलों के नेताओं ने तमाम हथकंडे अपनाए। कोई मंच पर रोने लगा तो कोई पैसे बांटकर विवादों से घिर गया। इसी बीच कांग्रेस नेता Amar Singh Jatav का एक वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ये वीडियो वोटिंग से पहले का है, जब अमर सिंह पायलट को देखकर मंच पर ही फूट फूट कर रोने लगे। दरअसल sachin pilot भरतपुर की बयाना विधानसभा सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी Amar Singh Jatav के पक्ष में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे थे। अचानक से अमर सिंह को न जाने क्या हुआ कि sachin pilot की जनसभा पर ही बिलख बिलख कर रोने लगे, मंच पर नीचे बैठकर रोने लगे। इस दौरान मंच पर माहौल अजीब सा हो गया। वहीं तुरंत sachin pilot ने Amar Singh Jatav का ढाढ़स बढ़ाया। हालांकि कांग्रेस नेताओं का जनता के आगे रोककर मांगने का ये पहला वीडियो नहीं है। इससे पहले भी कई प्रत्याशियों को रोते हुए वोट मांगते देखा गया है, जिसे BJP पॉलिटिकल स्टंट बता रही है। बता दें कि बयाना विधानसभा सीट गुज्जर बाहुल्य मानी जाती है और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित भी है। बता दें कि बयाना विधानसभा सीट गुज्जर बाहुल्य मानी जाती है और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। गुज्जर बाहुल्य सीट होने के कारण ही कांग्रेस के नेता sachin pilot गुज्जर समुदाय से कांग्रेस प्रत्याशी Amar Singh Jatav के पक्ष में वोट देने की अपील करने पहुंचे थे। वैसे भी इस बार गुज्जरों में कांग्रेस के खिलाफ काफी नाराजगी है, क्योंकि कांग्रेस ने गुज्जरों को धोखा दिया है और उनकी मांग के मुताबिक sachin pilot को मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया। गुज्जरों ने अब तो नारा भी बुलंद कर दिया है कि पायलट तुमसे बैर नहीं और कांग्रेसी तेरी खैर नहीं, जिससे 30 गुज्जर सीटों पर कांग्रेस बुरी तरह से फंस गई है। वहीं बयाना विधानसभा सीट पर रितु बनावत, जो BJP की बागी महिला निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ रही हैं, जो काफी मजबूत बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि कांग्रेस प्रत्याशी Amar Singh Jatav इस बार इस सीट से मुश्किल में फंसे हुए हैं, शायद इसलिए ही वो मंच से रो रो कर जनता से वोट मांग रहे हैं। वैसे भी कांग्रेस प्रत्याशी Amar Singh Jatav के खिलाफ जनता में काफी नाराजगी है, जिसको लेकर उनको डर भी सता रहा है। इसलिए sachin pilot के सामने सभा को संबोधित करते हुए रोने लग गए। तो आगे बात राजस्थान के बदले माहौल की। राजस्थान में 199 सीटों पर मतदान हो रहा है। कांग्रेस और BJP दोनों ही पार्टी अपनी अपनी जीत का दावा ठोक रही है, लेकिन यहाँ की सियासत में न सिर्फ गुज्जर वोट बैंक बल्कि संतावन सीटें जीत के लिए बहुत मायने रखती है। यहाँ सियासत में तीन दशकों से हर पांच साल पर कांग्रेस और BJP के बीच सत्ता परिवर्तन का ट्रेंड चलता आ रहा है। सूबे में सत्ता बदलने के रिवाज में सभी 200 विधानसभा सीटों की भूमिका नहीं होती है, बल्कि महज संतावन सीटों का ही अहम रोल माना जाता है। इन संतावन सीटों पर एक बार BJP तो एक बार कांग्रेस के विधायक बनते हैं, जिसके चलते प्रदेश की सत्ता बदल जाती है।
ऐसे में देखना है कि इस चुनाव में भी यही ट्रेंड रहता है या फिर पंद्रह सालों से चली आ रही परंपरा टूट जाती है। बात करें BJP की तो यहाँ 60 सीटों पर BJP काफी मजबूत है और यहाँ उसे लगातार जीत मिलती आ रही है। वहीं 21 सीटों पर Congress की स्थिति हमेशा बेहतर रही, उसे यहाँ पर हार का मुंह नहीं देखना पड़ा। इस तरह इक्यासी सीटों पर Congress और BJP के विधायक परंपरागत तौर पर जीत दर्ज कर रहे हैं। इस तरह बाकी बची 119 सीटों में से सत्तावन सीट पर मतदाता का मूड बदलता रहा है, जबकि अन्य यही सीटें बासठ सीटों पर दो बार कोई विधायक रहता है तो कई तीन बार। राजस्थान की सत्ता हर पांच साल पर परिवर्तन की इबारत लिखती है। उन्नीस सौ तिरानवे के बाद से सत्ता बदलने का रिवाज है और 2018 के चुनाव में भी यही पैटर्न रहा, लेकिन सर्वे भी यहाँ सत्ता परिवर्तन की तरफ इशारा कर रहे हैं। तो ऐसे में अब सबकी निगाहें तीन दिसंबर पर टिकी हुई हैं और देखना यह होगा कि इन सत्तावन सीटों ने इस बार किसकी किस्मत को चमकाया है। आखिरी खबर धमाकेदार सर्वे पर। चुनाव में Phalodi Satta Bazar पर सबकी नजर रहती है। हर कोई जानना चाह रहा है कि विधानसभा चुनाव 2023 में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आखिर Phalodi Satta Bazar के जरिए किसे चुनाव जितवाया जा रहा है, किसकी सरकार बना रहे हैं, किस पार्टी को कितनी सीटें मिल रही हैं। Phalodi Satta Bazar का ताजा सर्वे बेहद ही चौंकाने वाला है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि इस बार Congress की सरकार का जाना तय है और BJP की बम्पर जीत होने वाली है। सट्टा बाजार के मुताबिक इस बार राजस्थान में BJP को 122 से 125 सीटें मिलने का अनुमान है, तो वहीं Congress बासठ से पैंसठ सीटें पर सिमटती नजर आ रही है। निर्दलीय के खाते में आठ से दस सीटें जा सकती हैं, यानी बहुमत का आंकड़ा पार कर इस बार BJP राजस्थान में सरकार बना सकती है। इसी के साथ गहलोत को एक और झटका देने वाली खबर यह है कि चुनाव में अशोक गहलोत सरकार के 10 से 12 मंत्री चुनाव हार रहे हैं। सर्वे में पोकरण से सलेह मोहम्मद का नाम भी शामिल है, यानी कि सट्टा बाजार का सर्वे Congress की उम्मीदों पर पानी फेरता नजर आ रहा है। Congress की एक भी लुभावनी योजना का असर सर्वे में जनता पर दिखाई नहीं दे रहा। खैर, ये सर्वे सही साबित होते हैं या नहीं, ये तो तीन दिसंबर को ही पता चल पाएगा, लेकिन उससे पार्टियों ने दांव पेच लगाने शुरू कर दिए हैं। इसी बीच वोटिंग से पहले का अशोक गहलोत का एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें वो पायलट से नाराजगी पर बात करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। साथ ही जनता से अपील कर रहे हैं कि पायलट और उनके बीच के सारे विवादों को भूलकर जनता वोट करे। खैर, अब नेताओं की किस्मत ईवीएम में कैद हो गई है। तीन दिसंबर को ही पता चल पाएगा कि लोगों ने गहलोत और पायलट की नाराजगी खत्म करे ड्रामे को कितना हजम किया है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर Congress की हार होती है तो sachin pilot और गहलोत इसके लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार साबित होंगे। राज तिलक में आज के लिए इतना ही। नए चुनावी खबरों के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।